असा ही ये वेदना में अनुभव कर रहा हूँ और अनेक राज्यों के नागरिक इस यात्रा में कुछनों कुछनों नोंने घवाया है जिन लोगों ने अपना जीवन खोया है ये बहुत बड़ा दर्दनाक और वेदना से बिप परे मन को बिचलित करने वाला जिन परिवार जनों को इंजरी हुई हैं उनके लिए भी सरकार उनके उत्तम स्वास्त के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगी जो परिजन हमने खोये हैं वो तो वापिस नहीं ले पाएंगे लेकिन सरकार उनके दुख में परिजनों के दुख में उनके साथ हैं कि सरकार के लिए यह घटना त्यंत घंबीर हैं हर प्रकार की जांच के निर्देश दिये गए हैं और जो भी दोशी पाए गाएगा उसको सक्त से सक्त सजा हो उसे बखसा नहीं जाएगा मैं उडिशा सरकार का भी यहां के प्रशासन के सभी अधिकारियों का जिन्हों ने जिस त्वरा से इस परित्थिति में अपने पाएगा जो भी समसादन थे लोकों की मदद करने का प्रयास किया मैं यहां के नागरिकों का भी रुदय से अभिनदन करता हूं क्योंकि उन्हों ने इस संकट की घड़ी में जाए ब्लड डोनेशन का काम हो जाए रिश्क्यू अपरेशन में मदद की बात हो जो भी उनसे बन पड़ता था बन करने का प्रयास किया है खास करके इस शेत्र के युवकों ने रात भर मेहनत की हैं मैं इस शेत्र के नागरिकों अभी आदर पूरवक नमन करता हूं कि उनके सैयोग के कारण आपरेशन को तेज गती से आगे बढ़ा पाए रेल्वे ने अपनी पूरी शक्ती पूरी वबस्ताएं रिस्क्य आपरेशन में आगे रिलीव के लिए और जल्द से जल्द ट्रैक रिस्टोर हो ज्यातायात का काम तीजगती से फिर से आए इन तीनों दुरुष्टी से सुभी चारी दुरुप से प्रयास आगे बढ़ाया है लेकिन एक दुप्ती घड़ी में मैं आज स्थान पर जाकर के सारी चीजों को देखकर के आया हूँ अस्पताल में भी जो खायल नागरीक से उनसे मैंने बात की है मेरे पास शब्द नहीं है इस वेदना को प्रगट करने के लिए लेकिन परमात्मा हम शब को सक्ति दे हैं कि हम जल्द से जल्द इस दुख की गड़ी से निकले मुझे पूरा भी स्वास है कि हम इन गटनाओं से भी बहुत कुछ सीखेंगे और अपनी व्यवस्थाओं को भी और जितना नागरीकों की रक्षा को प्रात्मिक्ता देते हुए आगे बढ़ाएंगे दुख की घड़ी हैं हम सब प्रार्षना करें इन परिजनों के लिए